हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल दिखी फ्रेंट्स आज हम निव डिजैन का डोर मिट बनाएंगे पुरानी साड़ी वा चुन्नियों से या आप किसी सलवार सूट से या मैक्सी से किसी से भी बना सकते हैं अगर आपको पसंद आए तो प्लीज मैं चैनल को सब्सक्रा अंदाज से अपने बरावर बरावर की दो तीन पट्टियां कर लें देखिए इसकाम डोर मिट बनाएंगे सबसे पहले देखी फ्रेंट्स इसको यहां से देखिए इस तरह से लेंगे और यहां पैसे गाट लगाएंगे देखिए इस तरह की अब फिर से देखिए इस चोटी की तरह यह बनाएंगे, इसको दिखिए, यह चोटी की तरह आ रही है, इसको हम चोटी की तरह ही, सारी पट्टी को हम चोटी की तरह इस तरह से बनाएंगे, देखिए इस तरह से हम पट्टी बनाएंगे देखिए फ्रांट्स मैंने ये तीन कलर की इसमें पट्टियां बनाई है देखिए एक ये चोटी की तरह मोटी मोटी बनाई हुई है और देखिए और मैंने ये किये मल्टी कलर में बनाई है अब दिखिये एक हम इसकी यह रैड रैड कलर की बना रहे हैं कि इसमें से ऐसे फसाएंगे इसको खीच लेंगे फिर से खीच लेंगे और इसको इस तरह से आगे बढ़ाते जाएंगे पर दिखिये जैसे हम चोटी बनाते हैं उस्ठीक उसी तरह से इसको देखिए यह चोटी की तरह ही आएगी देखिए इस सारी पट्टी को हम पहले इसी तरह से बना लेंगे इसके बाद आगे आपको दिखा रण्स मैंने तीन वाई है चोटी की तरह तीन पट्टियां बना ली है अब देखिए इनको हम कैसे जोड़ेंगे पहले दिखिए इस दो कलर वाली से हम देखिए इसको इस तरह से ऐसे देखिए गुमाएंगे देखिए और दीरे दीरे इसको इस तरह से गुमाते जाएंगे देखिए इदर से और इसको इस तरह से गुमाएंगे और यहां से चार तरह विस्की से लाई करेंगे इसको हम गुब बनाएंगे देखिए पहले हम इसकी सिलाई करेंगे देखिए इसकी यहां से लेके जहां से मैंने सुरू किया था है यहां तक इसकी पहले हम सिलाई कर देंगे कि देखिए फ्रेंट से इसको ओम ने चारत और चार्वंत चुह छौ ख़aka ऐद देखिए इसको रखेंग किस तरह सो बने केमाने फ्रेंट से नवसाफ दीजिए नवाbig समय क्पार दखेंगे क्लेशा साइब है इस तरह से की ऐसे लाई करेंगे हम देखिए देखिए यहां से लेके इसके हम यहां से यहां तक सिलाई कर लेंगे पहले देखिए इसको एक सा लगा लेंगे इस तरह से और इसके हम स्लाई कर लेंगे अब देखिए फ्र responds मैंने यह दोना कलर सिल ली अब देखिए हम इसमें जो रैड बचा हुआ है इसको इस तरह से यहती इस तरह से हम इसको भी से लेंगे देखिए सब से पहले हम इसको यहां से स्टाट करते हैं और इसको देखिए इसके इसी के बीच में किनारी इसकी दवार लेंगे देखिए इसको इसके चार तरब से इसकी सिलाई करेंगे देखिए अब देखिए पहले हम इसको गुमा गुमा के इस तरह से सिलाई कर लेंगे फिर आपको दिखाए ये देखिए फ्रेंट्स ये की फ्रेंट्स मैंने ये सिलके कंप्लीट कर लिया देखिए बहुत ही सुन्दर बनाए और ये और बहुत ही जल्दी बन जाता है आप लोगों को जरूर पसंद आएगा अगर पसंद आए तो प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और हमें कमेंट कीजिए मेरी वीडियो को सेर कीजिए थैंक यू